ये देखिए गाइस, हमारे बाकले और aloo ki sabji ग्रेवी वाली, बहुत कोई ना ताम है ना झाम है, बहुत अच्छे से यम्मी टेस्टी बेसिक मसालों से बनकर तैयार होगी। जो कोई नहीं खाता है इस सब्ज़ी को वो भी खाने लगेगा, इतनी टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार होगी। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस आज हम बनाने जा रहे हैं बाकले की सब्जी, जो कि बहुत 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 टेस्टी सब्जी बनने वाली है। ये गर्मी की सब्जी है जो कि इस समय अब आने लगी है। तो ये देख सकते हैं बाकले की सब बाकला, इसको हम तोड़ना भी दिखाएंगे आपको। तो ये देख सकते हैं गाइस, हमने ले ली है अपनी दो छियाँ, जो कि हम दिखा रहे हैं क्योंकि टाइम बच जाए इस वजह से हमने पहले से ही तोड़ कर रखी है सब्जी को। तो इस तरह से तोड़ देंगे, उसकी नसें देंगे निकाल। और हमने एक छिए को दो टुकड़ों में किया हुआ है, आप अपनी हिसाब से कर सकते हैं। तो एक प्याज, एक टमाटर, एक इंच अदरक का टुकड़ा और लहसुन की कलियां और ये लाल मिर्च। तो इनको हम करेंगे ग्राइंड, पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए पेस्ट बनकर तैयार है। तो चलिए बनाते हैं अपनी सब्जी। तो ये देखिए हमने पैन ले लिया है और इसमें पाँच से छः स्पून के करीब हम डाल देंगे ऑयल। जिस हिसाब से आप सब्जी बनाए और बना रहे हो उसी हिसाब से क्वांटिटी रखेंगे मसालों की और ऑयल की। तो ज़ीरा डाल दिया है हाफ टेबल स्पून, और जो हमने मसाले पीस कर रखे थे ग्राइंड करके वो हम इसमें ऐड कर देंगे। तो इसे भून लेंगे। गाइस हमारे यहाँ कोई नहीं पसंद करता था इस सब्जी को, लेकिन इस तरह से बनाया तो सभी पसंद करने लगे। तो देखिए एक स्पून हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा कलर देने के लिए आप लोग स्किप करना चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। तो भून लेंगे। बहुत मसाले नहीं यूज़ करेंगे, बस बेसिक से मसाले यूज़ करेंगे। तो ये देख सकते हैं हींग दो से तीन पिंच, इसको हम भून लेंगे। ये हम डालेंगे मलाई, क्योंकि हमारा मसाला भुन चुका है तो हम एक स्पून के करीब मलाई डाल देंगे। बेसिक घर की मलाई है, जो दूध फ्रिज में हम रख देते हैं बॉयल करके, उसमें जो ऊपर की मलाई बच जा जम जाती है, बस वही मलाई हमने ऐड करी है एक स्पून के करीब। अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे आलू कटे हुए जो हमने काट कर रखे थे, और जो हमने सब्जी कट करके रखी थी बाकले की छियाँ, बस उसको भी इसमें ऐड कर देंगे। और मसालों के साथ सब्जी को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए मिक्स करके हम फ्राई करेंगे। ये बॉयल्ड आलू जो कि हमने दो रखे हैं, जिससे कि हमारी जो ग्रेवी है वो अच्छे से थिक हो जाए इस वजह से। तो ये देख सकते हैं मिक्स करते हुए भून लेंगे। मसालों के साथ जब सब्ज़ी भून कर आती है ना, उसका टेस्ट बहुत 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 यम्मी हो जाता है। तो ये देखिए स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे और इसे भी मिक्स करके अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
ये देखिए इंडिकेशन फ्राई होने का कि सब्जियों ने और मसाले ने अपना ऑयल छोड़ दिया है। तो इसका मतलब है कि सब्जियाँ और हमारे जो मसाले थे वो कुक हो चुके हैं अच्छे से। तो ये देखिए हम डालेंगे इसमें डेढ़ ग्लास पानी, क्योंकि इसमें जितनी थिक ग्रेवी चाहिए आप उस हिसाब से आप पानी ऐड करें, क्योंकि हम अभी ये पकेगी तो लगभग लगभग हाफ ग्लास तक पानी जल जाएगा, तो इसीलिए हम डेढ़ ग्लास डालेंगे पानी, जिससे कि हमें ग्रेवी भी चाहिए। ये देखिए तो इसको ऐड कर देंगे और इसको बॉयल करके अच्छे से कुक करेंगे। गाइस ये सब्ज़ी मुश्किल से 10 मिनट में बनकर तैयार हो जाती है, जो कि बहुत टेस्टी बनती है। तो ये देखिए इस तरह से हम ढककर कुक कर लेंगे। और ये देखिए सब्ज़ी में हमारा अच्छा बॉयल आने लगा है और बीच बीच में हम ऐसे चला देंगे, जिससे कि हमें पता भी चलता रहेगा कि हमारी सब्ज़ी कुक हुई है या नहीं और ग्रेवी इसमें कितनी है कितनी नहीं। तो इसलिए बीच बीच में इसको स्टर करते रहेंगे। ये सब्ज़ी हमारी बेसिक बहुत अच्छी होती है, हेल्थ के लिए भी अच्छी होती है और बच्चों को भी पसंद आती है। वैसे तो बच्चे नहीं खाते कोई भी ग्रीन सब्ज़ी, मगर इस तरह से बना करके हमारे घर में कोई भी बाकले की सब्ज़ी नहीं खाता था, मगर इस तरह से बनाई तो सभी को बहुत पसंद आई है। इसी वजह से हमने सोचा कि हम आपके साथ भी ये रेसिपी शेयर करें। तो देखिए हमारी सब्ज़ी बन चुकी है, हमने फ्लेम को कर दिया है ऑफ, डाल दिया है गरम मसाला। ये होममेड गरम मसाला है, आप अपने हिसाब से गरम मसाला डाल दीजिएगा। तो एक टेबलस्पून डाल दिया है। ये डाल देंगे हरी धनिया गार्निशिंग के लिए, क्योंकि धनिया के बिना सब्ज़ी तो अधूरी है, इस वजह से। तो इसको हम मिक्स करके सर्व करेंगे गर्मा गर्म। इस सब्ज़ी को आप चपाती के साथ देखिए, यम्मी टेस्टी सब्ज़ी लग रही है कितनी हमारी। इस सब्ज़ी को आप चपाती के साथ, राइस के साथ, पूड़ी के साथ या पराठे के साथ, किसी के साथ भी आप खाएं, बहुत टेस्टी बहुत यम्मी लगती है। तो ये देखिए हमारी बनकर तैयार है बाकले की टेस्टी यम्मी सब्जी। तो ये देख सकते हैं। अगर हमारी ये सब्ज़ी आपको पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। गाइस कमेंट करना ना भूलें कि आपको कौन सी नेक्स्ट रेसिपी चाहिए, तो प्लीज़ बताना ज़रूर बताएं। Thank you, bye bye.